कथा नहीं सुनना है सरफ कथा के एक-एक दर्शन को जीवन में उतार के देखना है एक-एक दर्शन को अगर कुंती के दर्शन को देखेंगे आप तो कुंती वास्तम है अगर आपके घर में भागवतम है आप इस प्रसंग को पढ़िएगा कुंती ने कितनी कितनी बाते करी है भगवान भी सोचने लगे कि कितने भारी भरकम ज्यान की चर्चा चल रही है एक समय तो कुंती ने इतना मारमिक बोलाए कि भगवान भी कहन लगे मैं क्या करू रो ना पड़ू बस ऐसा दर्शन आया है ऐसा विचार है उन्होंने यही कहा कि आप विपत्तियों से घेरे रखो और हमेशे हमारे पास रहो बस इतना हम चाहते हैं इतना इतना अगर हो जाए तो आनंद हो जाए और यही जीवन का सार है